हेलो फ्रेंड्स, आज हम लेके आए हैं आप लोगों के लिए इंस्टेंट पकौड़े की रेसिपी, जो बहुत ही जल्दी बनके तैयार होती है और बिल्कुल कोई ताम झाम नहीं। तो चलिए बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमने ले लिया है एक मिक्सी का जार। यहाँ पे दो तीन पीस आलू अच्छे से हमने मिक्स करके रख लिया है। तो ये उबला हुआ आलू है, आप इसे मैश कर लें हाथों से। तो यहाँ पे हमें डाल देना है दो से तीन हरी मिर्ची और यहीं पे डाल देना है एक कप सूजी। सूजी की क्वांटिटी आप अपने फैमिली के हिसाब से कर सकते हैं। एक कप डाल देते हैं भर के दही, आप देख सकते हैं इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आधा कप पानी डालेंगे और दही के साथ इसे हम पीस लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने इसे फाइनली पीस लिया है, बहुत इसे बारीक कर लिया है, बिल्कुल भी इसमें लम्स चंस नहीं रह गए हैं। तो आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी इस तरह से आप बनाएंगे पकौड़ी तो बहुत ही अच्छा बनके तैयार होगा और बिल्कुल क्रिस्पी बनके तैयार होगा। तो यहीं पे हमें डाल देना है आधा चम्मच जीरा, खड़ा जीरा, और साथ में ही डाल देना है नमक अपने स्वाद के अनुसार। थोड़ी सी हमें डाल देना है यहीं पे धनिया। धनिया से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, है तो ज़रूर डालें। सभी को इस तरह से हमें फेंट लेना है। आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से फेंट जाता है। तो ये प्रोसेस हमें कम से कम दो से तीन मिनट तक कर लेना है। तो दो तीन मिनट हमने फेंट के रख लिया है। अब यहाँ पे कढ़ाई में तेल गरम हो गया है। अब छोटे-छोटे पकौड़ी के जैसे साइज हम यहाँ पे पकौड़ियाँ तोड़ देते हैं। तो तेल में जितना जगह है आप उतना डाल सकते हैं और मध्यम आंच में इसे फ्राई करें, बिल्कुल हाई फ्लेम पे न फ्राई करें, नहीं तो ये अच्छे से फूलेगा नहीं। तो आप देख सकते हैं हमने इसे बहुत ज़्यादा फेंट दिया है और मिक्सी के जार में इस तरह से सभी को डाल के पीस के बनाएंगे तो बहुत हल्की और बहुत ही क्रिस्पी आपकी पकौड़ी यानी कि भजिया बनके तैयार होगी। तो हल्का हल्का तेल को इस तरह से प्रेस करते जाएं तो पकौड़ी अच्छे से फूली फूली बनेगी। तो देख सकते हैं हमने जो छोटे-छोटे साइज़ का बरिया डाला है ये सीधे डबल हो गई है, यानी कि फूल फूल के बड़ी बड़ी साइज हो गई है। तो चलिए इसे हमें अच्छे से एक अच्छा सा कलर दे देना है और क्रिस्पी तक सेक लेना है। तो आप देख सकते हैं अच्छे से सीख गया है। तो चलिए अब इसे हमें एक छन्नी में निकाल लेना है। तो जब कभी कुछ समझ में ना आए तो इस पकौड़ी को ज़रूर से एक बार ट्राई करें। कम सामान में घर के सामान से बनके तैयार हो जाता है और खाने में बहुत ही चटपटा क्रिस्पी बनके तैयार होगा। तो चलिए मैं आपको दूसरा इसी तरह से फ्राई करके दिखा देती हूँ। छोटे-छोटे साइज़ का आपके कढ़ाई में जितना जगह है आप उतना बढ़िया को डाल सकते हैं। और इस तरह से डालने के बाद गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम रखें, हाई फ्लेम पे न फ्राई करें, नहीं तो अच्छे से उभर के नहीं बड़ी साइज होगी। तो देख सकते हैं सीधे डबल साइज हो गई है। फिर से इसे हम निकाल लेते हैं। इस भजिया को आप ग्रीन चटनी या रेड चटनी ऐसे ही खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होगी। तो आप देख सकते हैं मैं आपको यहाँ पे एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ। ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।